70 से 80 परसेंट बच्चे जो है ना कॉलेज में, मतलब कि जो फोर्थ सेमेस्टर में है, जिनको फर्स्ट फ़िफ्थ सेमेस्टर में एडमिशन लेनी है, अब वो एडमिशन नहीं ले पाएंगे। पता है क्यों दोस्तों? इसलिए नहीं कि भाई जो पहला क्राइटेरिया था वो उसे फुलफिल नहीं कर रहे, बल्कि इसलिए दोस्तों क्योंकि jammu university ने एक नया रूल जो है वो इसमें ऐड कर दिया है। देखो दोस्तों, पहले सिंपल सी बात थी कि जिस भी मतलब कि बच्चे को फ़िफ्थ सेमेस्टर में एडमिशन लेनी होती थी, तो पहली बात कि उसके जो थे वो थर्ड सेमेस्टर में 50 परसेंट क्रेडिट होने चाहिए थे या उससे ऊपर होने चाहिए थे, तो उसे मिलती थी। पहला पहला क्राइटेरिया तो ये था, ये भी ठीक है, मतलब पहले था तो आज भी है, तो ठीक है, इससे किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा क्राइटेरिया ये था कि जो फोर्थ सेमेस्टर होगा उस बच्चे का जिसको कि फ़िफ्थ सेमेस्टर में एडमिशन लेनी है, उसको क्या करना होगा कि उसके जो है वो फोर्थ सेमेस्टर के सारे इंटरनल असाइनमेंट जो है वो उनमें वो पास होना चाहिए, किसी में फेल नहीं होना चाहिए, तो तब भी उसे जो है वो एडमिशन मिलेगी। इससे भी किसी को कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है, ये भी पहले से ही चला आ रहा है। लेकिन गाइज अब जो थर्ड रूल जो है वो इस पॉलिसी में या इसमें ऐड किया गया है, उससे सबको दिक्कत और परेशानी हो रही है। और वो थर्ड रूल कौन सा है जिसकी वजह से कठुआ कॉलेज के बच्चों ने प्रोटेस्ट किया, कल jammu university के बाहर भी प्रोटेस्ट होगा और शायद Bhaderwah में भी प्रोटेस्ट होगा इस चीज़ को लेके। तो वो रूल कौन सा है दोस्तों? वो रूल है दोस्तों कि अब जो भी बच्चा जो है वो फ़िफ्थ सेमेस्टर में एडमिशन लेना चाहता है, उसके पहले दो यानी कि semester first and semester second जो है वो क्लियर होने चाहिए दोस्तों। अगर उसकी कोई भी एक बुक रही है या इंटरनल असाइनमेंट में कहीं वो फेल है, तो उसको जो है वो फ़िफ्थ सेमेस्टर में एडमिशन नहीं मिलेगी। और सिंपल सी बात है कि जो ये तीसरा वाला क्राइटेरिया है, इसमें जो है वो कॉलेज के 70 टू 80 परसेंट बच्चे फुलफिल नहीं बैठते, सिर्फ 10 टू 20 परसेंट बच्चे फुलफिल बैठते हैं। तो दैट्स वाई जो है वो एडमिशन जो अब जो है वो सिर्फ 10 या 20 परसेंट बच्चों की ही होगी अगर इस रूल को चेंज नहीं किया गया तो। फिलहाल इस रूल को चेंज करने के लिए प्रोटेस्ट हो रहे हैं, यूनिवर्सिटी से बात चल रही है, तो क्या रिस्पॉन्स आता है, क्या रिजल्ट आता है, वो तो बताने की बात है, बात की बात है। लेकिन जब आप लोग या कोई भी जो है उस प्रोटेस्ट को देखोगे, आप सोचो कि भाई किस लिए है, कौन सा नया रूल ऐड हो गया है, सोचा आप लोगों को बता दूं। और एडमिशन नहीं होगी तो अनफॉर्चुनेटली जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि जो vlog कंटिन्यू फॉलो करते हो कि मेरी भी एक बुक रही है, तो जिसकी वजह से मुझे भी कहीं ना कहीं फ़िफ्थ सेमेस्टर में एडमिशन नहीं मिलेगी अगर ये रूल चला तो। तो देखते हैं यार क्या बनता है क्या नहीं बनता है। सोचा यार आप लोगों के लिए बता दूं कि फ़िफ्थ सेमेस्टर में एडमिशन नहीं होने वाली या होने वाली है। लेट्स यार क्या बनता है। आपका क्या विचार है कि ये jammu university ने सही किया, गलत किया, क्या किया? देखो कहीं ना कहीं डे बाई डे ना जो हमारी स्टडीज़ हैं, जो पढ़ाई है, उसको ना थोड़ा टफ किया जा रहा है। पता है क्यों? ताकि ज़्यादा लोग, मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा, ये मेरी विचारधारा किसकी है कि ज़्यादा लोग वो लिटरेसी रेट ना पार कर पाएँ। क्योंकि देखो आजकल ना समाज में एक डिमांड चलती है कि भाई हम पढ़े लिखे हैं, हमें कोई नौकरियां नहीं मिल रही, हमें कोई जॉब्स नहीं मिल रही हैं, ठीक है। तो जब उन्हें पढ़ा लिखा ही नहीं करने दिया जाएगा, उन्हें पढ़ाई नहीं करने दी जाएगी, उन्हें डिग्री ही नहीं लेने दी जाएगी, तो वो ये ब्लेम नहीं लगा सकते कि हम पढ़े लिखे हैं तो हमें डिग्रियाँ नहीं मिल रही है। तो क्या सिस्टम चल रहा है भाई? राजनीति है, बाकी चीज़ें हैं बड़े बड़े खेल खेले जा रहे हैं, या क्या किया जा रहा है, भगवान जाने। हम तो बस पढ़ने जाते हैं, स्टडी करने जाते हैं, और कॉलेज से ना सिर्फ ये चीज़ नहीं होती कि तुम जा रहे हो, तुम स्टडी कर रहे हो और तुम वो एग्ज़ाम पास कर रहे हो तो तुम एलिजिबल, नहीं भाई, सिर्फ वो एक चीज़ कॉलेज में नहीं होती। कॉलेज में जाने के बाद आप जो चीज़ें पढ़ते हो उससे आपका ना दिमाग खुलता है, एक माइंड सेट चेंज होता है, बड़ी सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन जब कॉलेज जाने ही नहीं दिया जाएगा तो फिर घर में रह के इंसान या अपनी सोसाइटी, आजकल की पता है दोस्तों कि आप लोग कैसी सोसाइटी चल रही है, तो जब इंसान सोसाइटी में रहेगा तो क्या सीखेगा वहाँ से। देखो एक ना आप, मैं ना आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जस्ट सिंपल सी बात है, इस चीज़ को समझना अगर समझ सको तो, कि एक बच्चा है जिस मतलब कि दो बच्चे ले लेते हैं, ठीक है, क्योंकि कंपैरिजन करने में थोड़ी आसानी होगी, कि एक दो बच्चे, एक बच्चा जिसने ट्वेल्थ किया जो कि अब कॉलेज नहीं जाएगा, अब वो ऐसे ही अपने गांव में या कहीं शहर में रहेगा, काम वगैरह करेगा, जो भी चीज़ें करेगा, अपनी सोसाइटी के लोगों से मिलेगा, ठीक है। तो देखो सोसाइटी में बहुत सारी बुरी चीज़ें चल रही हैं, तो कहीं ना कहीं वो भी उन चीज़ से अफेक्ट हो सकता है, ठीक है। मैं नहीं कहता वो होएगा ही होएगा, बट चांसेस तो हैं। लेकिन वहीं दूसरा बच्चा जो है वो ट्वेल्थ करने के बाद अब अगर कॉलेज जाता है तो वहाँ पर पढ़ता है, तो बहुत ज़्यादा मतलब कि जब अब सोसाइटी से उतना ज़्यादा इंटरेक्ट नहीं होगा तो वहाँ से इन्फ्लुएंस भी नहीं होगा, तो चांसेस है कि वो उससे इन्फ्लुएंस भी ना हो, ठीक है, और वो वो चीज़ें ना करे। तो जब वो तीन या चार साल करने के बाद अपनी डिग्री लेके बाहर निकलेगा और जो अपनी सोसाइटी में काम कर रहा है या बाकी चीज़ें कर रहा है वो बच्चा बाहर निकलेगा, तो दोनों में ना डिफरेंस आपको क्लियर नज़र आएगा। मतलब आप खुद ही देखना वो डिफरेंस होता है भाई, मानो ना मानो वो डिफरेंस क्लियर नज़र आता है। तो पढ़ना सिर्फ इसलिए ज़रूरी नहीं होता कि हमें डिग्री चाहिए, हमें मतलब कि हमें डिग्री चाहिए या हमें नौकरी चाहिए, सरकारी नौकरी, बल्कि इसलिए भी ज़रूरी होता है क्योंकि कहीं ना कहीं आपके ये माइंड सेट को खोलता है, आपका विजन क्लियर करता है, आपको काफ़ी चीज़ों की समझ आती है। तो तभी तो कहते हैं ना कि education is important, क्योंकि education जो ना ह्यूमन की थर्ड आई है भाई, तीसरी आंख है, तो उसको खोलना रखना ज़रूरी है और उसको जितना शार्प हो सके, जितना तेज़ हो सके उतना करना ज़रूरी है, ठीक है। बाकी तो पॉलिसी बताई दी है मैंने, तो क्या ही कह सकते हैं उस बारे में। बाकी कोई अपडेट होगा, बाकी कुछ पता चलेगा तो वीडियो बना के बता दूंगा, सब्सक्राइब कर लेना। और काफ़ी दिन से vlog नहीं डाले थे, वो भी डालेंगे। तो चलो यार, जय श्री राम।